देखिए फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? तो हमने डिस्कस करा था भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध जो है वो कौन सा है? टिहरी बांध। सबसे ऊंचा बांध भारत का टिहरी बांध। डी आंसर यहाँ पर सही होगा। टिहरी बांध जो है वो किस नदी पर बना हुआ है? भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर बना हुआ है। कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। इसकी ऊंचाई कितनी है? 260.5 मीटर। ठीक है, ये इसकी ऊंचाई है। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध। भारत का सबसे लंबा बांध है। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध। कहाँ पर स्थित है ये? ये उड़ीसा में स्थित है। इसकी देखिए लंबाई कितनी है? 4.8 किलोमीटर। भारत का सबसे लंबा बांध। टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? देखिए भागीरथी और भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है। डी आंसर यहां पर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर स्थित है? रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? बेतवा नदी पर स्थित है। हमने बात करी थी उत्तर प्रदेश में स्थित है ये। बेतवा नदी पर बनाया गया है रानी लक्ष्मीबाई बांध। इसे ही राजघाट बांध के नाम से जाना जाता है। क्या बोला जाता है इसे? राजघाट बांध के नाम से जाना जाता है रानी लक्ष्मीबाई बांध को। फ्रेंड्स, माता टीला बांध भी हमने डिस्कस करा था जो कि बेतवा नदी पर बनाया गया है। मेट्टूर बांध किस राज्य में स्थित है? मेट्टूर बांध जो है वो देखिए कावेरी नदी पर बना हुआ है और तमिलनाडु में स्थित है। तमिलनाडु में देखिए हमने एक ही बांध को डिस्कस करा था, वो कौन सा था? मेट्टूर बांध, कावेरी नदी पर स्थित है। कावेरी नदी पर देखिए फ्रेंड्स हमने तीन बांधों को अच्छे से डिस्कस करा था। सबसे पहला देखिए कौन सा? शिव समुद्रम। उसके बाद हमने बात करी थी कृष्णा सागर बांध की और तीसरा हमने बात करा था मेट्टूर की। ठीक है, तो कृष्णा सागर को लेकर देखिए कंफ्यूज मत होइएगा। कृष्णा सागर नाम में कृष्णा है तो ऐसा नहीं है कि कृष्णा नदी पर बना हुआ है ये। किस नदी पर बना हुआ है ये? कावेरी नदी पर बना हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। अलमाटी बांध किस नदी पर निर्मित है? अलमाटी बांध जो है वो किस नदी पर बना हुआ है? देखिए कृष्णा नदी पर बना हुआ है। हमने डिस्कस करा था देखिए कृष्णा नदी पर तीन बांध। सबसे पहला कौन सा था? अलमाटी बांध। सेकंड नंबर पे कौन सा था? देखिए नागार्जुन सागर बांध। और तीसरा हमने डिस्कस करा था श्री सेलम बांध। तो ये तीन बांधों को हमने अच्छे से डिस्कस करा था, आई होप आपको पता होगा। तो यहाँ पर देखिए अलमाटी बांध के बारे में पूछा था। हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है? हीराकुंड बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? देखिए कहाँ पर स्थित है? ये उड़ीसा में स्थित है। और उड़ीसा में कौन सी प्रसिद्ध नदी है? महानदी, जो कि डेल्टा का निर्माण करती है। तो उसी महानदी पर ही हीराकुंड बांध जो है वो निर्मित किया गया है। तो यहाँ पर ए आंसर। थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? थीन बांध जो है वो रावी नदी पर बनाया गया है और कहाँ पर स्थित है ये? जम्मू कश्मीर और पंजाब बॉर्डर पर स्थित है थीन बांध। इसे ही देखिए रंजीत सागर बांध के नाम से जाना जाता है। क्लियर।
नागार्जुन सागर बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? नागार्जुन सागर बांध जो है ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना बॉर्डर पर स्थित है। पहले ये आंध्र प्रदेश में हुआ करता था, पर तेलंगाना के गठन के बाद में देखिए ये आधा भाग इसका चला गया तेलंगाना में और आधा रह गया आंध्र प्रदेश में। तो ये 2012 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सी नदी सरदार सरोवर परियोजना से संबंधित है? सरदार सरोवर नदी परियोजना जो है ये फ्रेंड्स नर्मदा नदी पर चलती है, तो ए आंसर। इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इंदिरा सागर बांध कहाँ पर डिस्कस करा था हमने? एमपी में, मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में तीन बांध हमने डिस्कस करे थे, एक गांधी सागर बांध जो कि चंबल नदी पर, उसके बाद बरगी बांध और इंदिरा सागर बांध, ये दोनों हमने डिस्कस करे थे नर्मदा नदी पर स्थित हैं। तो यहाँ पर देखिए सी आंसर नर्मदा नदी। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बांध नर्मदा नदी पर नहीं बना है? बरगी बांध देखिए नर्मदा नदी पर बना हुआ है, ओंकारेश्वर भी देखिए नर्मदा नदी पर है, इंदिरा सागर भी नर्मदा नदी पर है, बाण सागर जो है ये सोन नदी पर बना हुआ बांध है, ठीक है, तो यहाँ पर ये नर्मदा नदी पर निर्मित नहीं है। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना है? भाखड़ा नांगल बांध जो है ये सतलज नदी पर बना हुआ है। पंजाब और हिमाचल प्रदेश के देखिए बॉर्डर पर स्थित है भाखड़ा नांगल बांध, सतलज नदी पर बना हुआ है। भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना जो है वो कौन सी है? भाखड़ा नांगल नदी घाटी परियोजना ही है। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना स्थित है। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहां पर स्थित है? देखिए शिव समुद्रम बांध कहां पर स्थित है? कर्नाटक में। तो शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहां पर होगी? कर्नाटक में होगी, डी आंसर। नागार्जुन सागर बांध जिस नदी पर स्थित है वह है, नागार्जुन सागर बांध हमने डिस्कस करा था देखिए कृष्णा नदी पर, डी आंसर। कृष्णा नदी पर तीन बांध, अलमाटी, नागार्जुन सागर और श्रीशैलम, ठीक है, दिमाग में छप जाना चाहिए। महानदी पर निर्मित बांध का नाम है, महानदी पर देखिए कौन सा बांध बना हुआ है? हीराकुंड बांध। निम्नलिखित में से कौन सा बांध चंबल नदी पर बना हुआ है? नागार्जुन सागर बिल्कुल भी नहीं, राणा प्रताप सागर बिल्कुल सही, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राणा प्रताप सागर बांध जो है ये राजस्थान में स्थित है और चंबल नदी पर बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। गोविंद वल्लभ सागर बांध स्थित है। गोविंद वल्लभ सागर बांध जो है वो किसे कहा जाता है? रिहंद बांध को ही कहा जाता है। और ये कहां पर स्थित है? ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, बी आंसर। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? भाखड़ा नांगल सतलज नदी पर बना हुआ है, बिल्कुल सही। सरदार सरोवर परियोजना जो है वो नर्मदा नदी पर है, बिल्कुल सही। नागार्जुन सागर देखिए गोदावरी नदी, ये गलत है। नागार्जुन सागर जो है ये फ्रेंड्स हमने डिस्कस करा है कृष्णा नदी पर है, तो यहाँ पर सी आंसर जो होगा वो सुमेलित नहीं है। डी आंसर हीराकुंड बांध महानदी बिल्कुल सही। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सरदार सरोवर परियोजना जो है वो नर्मदा नदी पर, बिल्कुल सही। तलैया बांध कोनार नदी, गलत। तलैया बांध हमने डिस्कस करा था फ्रेंड्स, दामोदर नदी की सहायक नदी कौन सी? बराकर नदी पर स्थित है तलैया बांध, तो यहाँ पर बी वाला जो है वो सुमेलित नहीं है। ध्यान रखिएगा, दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत तीन बांध हमने डिस्कस करे थे। तलैया बांध जो था वो बराकर नदी पर, मैथान बांध भी बराकर नदी पर, पंचेत बांध जो था वो कौन सी नदी पर था? दामोदर नदी पर, ठीक है।
दुलस्ती हाइड्रो पावर प्लांट किस नदी पर स्थित है? दुलस्ती बांध कहाँ पर स्थित है? हमने देखिए जम्मू कश्मीर में तीन बांधों को डिस्कस करा था, उसमें से दुलस्ती बांध चिनाब नदी पर स्थित है, बी आंसर। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? जवाहर सागर राजस्थान में बिल्कुल सही है, चंबल नदी पर बना हुआ है। शिव समुद्रम केरल में है, ये गलत है। शिव समुद्रम जो है ये कर्नाटक में है और कौन सी नदी पर बना हुआ है शिव समुद्रम? कावेरी नदी पर बना हुआ है। बी आंसर यहाँ पर जो होगा वो सही सुमेलित नहीं है। गांधी सागर मध्य प्रदेश, नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही। मेजा बांध का निर्माण हुआ है, मेजा बांध का निर्माण कहाँ पर हुआ है? राजस्थान के देखिए कोठारी नदी पर, ए आंसर। अगला क्वेश्चन लेते हैं, पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? पोंग बांध जो है ये देखिए व्यास नदी पर बनाया गया है। कहाँ पर स्थित है ये? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी। तो देखिए फ्रेंड्स, देश का पहला जल विद्युत संयंत्र जो है अठारह में दार्जिलिंग के निकट सिदराबाग, कहाँ पर? सिदराबाग में ध्यान रखिएगा, लगाया गया था। ओके, देश का पहला जल विद्युत संयंत्र, ठीक है, दार्जिलिंग में। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। अगर दूसरे की बात करें तो 1902 में ध्यान रखिएगा शिव समुद्रम जो कि कर्नाटक में स्थित है कावेरी नदी पर, उसकी स्थापना की गई थी। वो भी जल विद्युत संयंत्र है। वहां पर देखिए उसे सिंचाई के उद्देश्य से नहीं बनाया गया है। तो ये चीज आपको दिमाग में क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, कल्पोंग जल विद्युत परियोजना किस स्थान पर स्थित है? कल्पोंग जल विद्युत परियोजना जो है ये कहाँ पर स्थित है? अंडमान निकोबार में स्थित है। वहां का सबसे बड़ा बांध है कल्पोंग बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, तिलैया बांध किस नदी पर निर्मित है? तिलैया बांध जो है देखिए दामोदर नदी की सहायक नदी जो है बराकर नदी, उस पर स्थित है ये। बी आंसर। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। बी आंसर। नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है? नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना जो है वो कौन सी नदी पर स्थित है फ्रेंड्स? कृष्णा नदी पर स्थित है। डी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, भारत पाक बगलीहार परियोजना निम्न नदियों में से किस एक नदी पर स्थित है? तो बगलीहार परियोजना जो है वो चिनाब नदी पर स्थित है। डी आंसर। काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? काकरापार बांध जो है वो किस नदी पर बनाया गया है? ताप्ती नदी पर बनाया गया है। तो ताप्ती नदी से संबंधित है। और कहाँ पर स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। गुजरात में देखिए हमने तीन बांधों को डिस्कस करा था। एक उकाई बांध, ये भी देखिए ताप्ती नदी पर है। सेकंड हमने डिस्कस करा था सरदार सरोवर, ये देखिए नर्मदा नदी पर। और तीसरा काकरापार परियोजना मतलब काकरापार बांध जो कि ताप्ती नदी पर। ठीक है, very very important. Nathpa Jhakri परियोजना किस नदी पर निर्मित है? नाथपा झाकरी परियोजना जो है मतलब नाथपा झाकरी बांध जो है वो किस नदी पर बना हुआ है? सतलज नदी पर बना हुआ है, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ये आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, कोयना हाइड्रोइलेक्ट्रिक परियोजना किस राज्य में स्थित है? कोयना परियोजना जो है वो किस राज्य से संबंधित है? महाराष्ट्र से संबंधित है। कोयना बांध जो है वो कोयना नदी पर निर्मित किया गया है। जायकबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? जायकबाड़ी परियोजना जो है वो गोदावरी नदी पर स्थित है और महाराष्ट्र में स्थित है। सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? सलाल जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर से संबंधित चेनाब नदी पर। हमने डिस्कस करा था दुलस्ती बांध, बगलियार बांध और सलाल बांध, ये तीनों चेनाब नदी पर स्थित हैं जम्मू कश्मीर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। उकाई परियोजना स्थित है। उकाई परियोजना जो है वो गुजरात में तापी नदी मतलब ताप्ती नदी पर स्थित है। भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो हमने बात करी थी भाखड़ा नांगल नदी घाटी परियोजना जो है ये भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। बी आंसर। इनमें से किसे रामसागर डैम के नाम से जाना जाता है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पोचमपाड डैम जो है जो कि तेलंगाना में स्थित है उसे देखिए रामसागर डैम के नाम से जाना जाता है। कृष्णा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? कृष्णा सागर बांध, देखिए यहाँ पे कृष्णा वर्ड आ रहा है तो ऐसा नहीं दिमाग में आना चाहिए कि कृष्णा नदी पर स्थित है, ये कावेरी नदी पर स्थित है। तो यहाँ पर ए आंसर। हमने डिस्कस करा था कावेरी नदी पर तीन बांध, मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको दिमाग में बिल्कुल फिट हो जाए अच्छे से ये, ठीक है। सबसे पहले हमने बात करी थी शिव समुद्रम जो कि कर्नाटक में स्थित है। सेकंड हमने बात करी थी फ्रेंड्स कृष्णा सागर, ये भी कर्नाटक में स्थित है। और तीसरा कौन सा था? मेट्टूर, ये कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में और कावेरी नदी पर बना हुआ है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। श्री सेलम बांध किस नदी पर स्थित है? तो श्री सेलम बांध सबसे पहले तो हमारे दिमाग में क्लियर है ये कि आंध्र प्रदेश में स्थित है और किस नदी पर स्थित है? ये कृष्णा नदी पर स्थित है। बी आंसर। कृष्णा नदी पर हमने बात करी थी सबसे पहले देखिए अलमाटी बांध, उसके बाद हमने बात करी थी नागार्जुन सागर बांध और तीसरा हमने बात करा था श्री सेलम बांध, ठीक है। अलमाटी बांध जो है ये कर्नाटक में स्थित है, नागार्जुन सागर बांध जो है ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना बॉर्डर पर स्थित है और श्री सेलम बांध जो है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। क्लियर। श्री सेलम बांध किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। B answer. मेथान बांध किस नदी पर स्थित है? मेथान बांध जो है फ्रेंड्स ये बराकर नदी पर स्थित है। दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत देखिए बनाया गया बांध है मेथान बांध जो कि बराकर नदी पर स्थित है। जवाई बांध इनमें से किस नदी पर स्थित है? जवाई बांध कहां पर स्थित है? राजस्थान में हमने बात करी थी, लूनी नदी पर देखिए ये स्थित है। जवाई नदी जो है वो लूनी नदी की सहायक नदी है, तो उस हिसाब से यहाँ पर ए आंसर जो होगा बिल्कुल सही होगा। रेणुकाजी बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? रेणुकाजी बांध जो है ये देखिए 2019 से इसका काम चालू हुआ और गिरी नदी पर यह बनाया जा रहा है। यमुना नदी की सहायक नदी गिरी नदी पर इसका काम चल रहा है। ये आंसर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
किशाऊ बांध इनमें से किस नदी पर स्थित है? किशाऊ बांध जो है ये ध्यान रखिएगा हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की बॉर्डर पर स्थित है और किस नदी पर स्थित है? ये टोंस नदी पर स्थित है। सी आंसर। निम्नलिखित बांधों और नदियों को सही सुमेलित कीजिए। कावेरी नदी, देखिए फ्रेंड्स, मेट्टूर, कृष्णा नदी, अलमाटी, नर्मदा नदी, सरदार सरोवर, चंबल नदी, गांधी सागर। तो ए का देखिए हो गया हमारा दूसरा, बी का हो गया एक, तीसरे का हो गया चौथा और देखिए डी का हो गया हमारा तीसरा। तो दो एक चार तीन, तो दो एक चार तीन यहाँ पर बी आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित बांधों और नदियों को सही सुमेलित करना है। चंबल देखिए गांधी सागर, चिनाब हो गया हमारा दुलस्ती से, ताप्ती हो गया हमारा उकाई से और तवा हो गया हमारा तवा से। तो यहाँ पर देखिए दो एक तीन और चार, दो एक तीन चार मतलब डी आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। नदियों और बांधों को देखिए सुमेलित करना है। दामोदर यहाँ पर हमारा हो गया पंचेत बांध, चंबल हो गया हमारा राणा प्रताप सागर बांध जो कि राजस्थान में स्थित है, पंचेत बांध कहाँ पर स्थित है? झारखंड में स्थित है। बराकर हो गया हमारा तिलैया बांध जो कि झारखंड में स्थित है। बेतवा देखिए यहाँ पर हमारा हो गया माता टीला जो कि कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो यहाँ पर देखिए हमारा क्या बनेगा आंसर, दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, मतलब बी आंसर यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। इनमें से कौन सा बांध विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा भाखड़ा नांगल बांध जो है ये विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। यहाँ पर बी आंसर सही होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करे हैं भारत के बांध और बहुउद्देशीय परियोजनाओं से संबंधित। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन है ये। बार बार मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन इसलिए करा है क्योंकि आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें जो है वो अच्छे से फिट हो जाए। तो वीडियो को ध्यान से देख लीजिए एक बार और सारे क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा आपको उसका बेनिफिट मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।